असलाम अलेकुम वीवर्स, वेलकम बैक टो मैं चैनल, आज आपके लिए मैं बहुत ही जबरदस्ट, बहुत ही टेस्टी गोभी मंचुरियन की रेसिपी लेके आई हूँ, यह बचों को बहुत ही पसंद आती है रेसिपी और बड़े भी बहुत पसंद से खाते हैं इसे, आप प्थाइक पतभी पतँ को मैंने हाथों की मद्द से सभी को मैंने निकाल रही हूं, सभी को अच्छी तरह से निकाल लीजिए और जो एक्स्ट्रा, ज़ो बचा हुआ जड़ रहता है, उसे आप काट लीजिए काटने के बाद साइट्स के जो भी गोभी है, उसे अच्छी बाल आने के बाद निकाल लिया है निकालने के बाद एक बॉल लिया है एक बॉल में मैंने टू टेबल स्पून मैंने इसमें मैदा डाला है दालके इसमें चिली पोडरो नमक हल्दी पोडरो और धनिया और इसमें मैंने जंजर गर्लिक पेष्ट दालके पानी डालके सारे मसा इसमें डाल दिया है मैंने 50% ही उबाला है इसे बखी का ये इसमें ही अच्छी तरह से ये फ्रै हो जाएगा देखो इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए 20 मिनिट रेश्ट के लिए रख दीजिए फिर इसे ऑईल अच्छी तरह से गरम हो जाने के बाद जो भी एक गुबी है इसे डाल के अच्छी तरह से इसे फ्रै कर लीजिए गुल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाएंगे तो आप इसे निकाल दीजिए देखो मैंने एक प्लेट में इसे निकाल लिया है निकालने के बाद एक पैन में मैंने ऑईल गरम कर लिया है इसमें पहले मैंने गार्लिक और प्याज ou और क्यापसिकम रहा धनीयान निया निया है। पहले मैंने इसमें वेनेगर डाला एक टेबल स्पून, उसके बाद मैंने सोया सॉस डालّा है, और इसके बाद मैंने चिली सॉस दालके इन सभी सो कर रही हूं अची तरह से सारे sauce को mix करके आप इसे जो प्याज जो सभी मैंने डाला था उसे डालके बाद मैं आपने इसमे टमाटो sauce थोड़ा add कर लीजिए करने के बाद और इसमें मैंने चिली पोडर आट किया है नमक आट किया है और धनियां पोडर गरम मसाला पोडर सभी मैंने आट करके सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है पहले मैंने एक टेबल स्पोन कॉन फ्लोर लिया है इसे मैंने थोड़ा पानी डाल के अच्छी तरह से इसे गोल तयार कर लिया है हर्या धनियान डाल के मैं इसे corn floor के पानी डाला था वो सभी mix कर लिया है जो मैंने फ्रे किया हुआ गोबी था वो मैंने इस सभी मसा देखो एकदम क्रिस्पी और यह मी बहुत ही स्पैसी लग रहा है यह रेस्टरेंट स्टाइल में ही मैंने बनाया है आप इसे घर पर ट्राइ कीजिए मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक् अवालेकुम वीवर्स